सर्वधर्म संगम, धर्म के सच्चे प्रहरी बैया वेट बैया तुने मैं वेट देख्या ना वेटी तो कर रहा हूँ तीवी साथ साथ देखने में ही मज़ा आता है ना अब अपने एटेल एजटी सेट टॉप बॉक्स पर पें ड्राइव लगाएं और लाइव टीवी रेकॉर्ड या पॉस करें आज ही मिस्ट कॉल दे 76780-76780 पर नमश्कार मैं शाना एटीवी न्यूस के स्पोलेटिट में आप सभी का स्वागत करती हूँ राजी का 2017-18 का बजट विधान सभा में वित्तमत्री डॉक्टर हसीब द्राबू द्वारा पेश किया गया आपको बता दे कि उनका पेश किया गया यह तीसरा बजट था वहीं इस बार के बजट में सरकार ने सरकारी मुलाजमों और डेली विजट को तौफ़ा दिया है आपको बता दे कि जिसके तहट अपरेल 2018 से राजी की सरकारी करमचारियों के हक में के इंदी करमचारियों के तर्स पर साथवे वेतनायों की सिफारिशों को लागू किया ज जिसके मताबक सरकार ने डेली वेजर को नियमित करने की प्रकेद्या शुरू करेगी इसकी शुरुआत उन डेली वेजर से होगी जिन्होंने पी एचाई और इर्रीगेशन विभा को अपने जमीने मुहिया कराई है बजट में तीन लाग कंस्ट्रक्शन वरकर को बीमा दे जाए तो बेरोजगारी कम हो सकती है वही बजट में चावल आटे मैदा सूजी जैसी चीजों और सूर्य की उड़जा से चलने वाले करणों में टैक्स की चूट दी गए है बजट में गवर्मेंट पेमिन्ट सिस्टम को रिफॉर्म करना पहली बार फसल भीमा योजना बन की बजट में कही गई ताकि निर्यात को बढ़ावा मिल सके हमारे फाइनिस मिस्टर साब ने और यह जो हमारी गवर्मेंट है को लिशन गवर्मेंट है इसने जो बासट हजार डेली वेजर्स वरकर हैं जिनका कोई आता पता नहीं था पिछली सरकारों ने उनको गुमरा किया हुआ था और उनका कोई नाम निशान तक नहीं था है और सरकार ने कहा है कि सेवंट पे कमिशन आम बाद में लागू करेंगे लेकिन पहले डेली वेजर्स का मुद्धा हल करेंगे बहुत बड़ी बात है मैं कहता हूं कि गरीब आवाम मजदूर किसान की सुनी गई है गरीब लोगों की सुनी गई है में वित्तमंत्री हसीब द्रावू के बजट पेश करने के बाद इस परनेताओं ने अपनी राए भी पेश की आपको बता दे कि बजट पर जहां सत्ता पक्ष ने खुशी वक्त की और बहतर बजट बताया वही वपक्ष ने इस बजट पर माई उसी जटाई उन्होंने कहा कि कश्मीर में हालाद ख जो बजट पेश किये हैं उन्हें जो बादे गई हैं उन्हें आज तक लागू नहीं किया गया और इस बार भी बजट सर्फ और सर्फ सपने दिखाने वाला ही है जो कैश्वल लेबर्स है बड़ी डिमांड है उनकी उनके बारे में बिल्कुल हैरा फेरी की तरीके से लफजों को दोराया गया उन्हें आनरेस्ट के वज़े से जितने लोग मतासिर हुए और उनके बारे में कोई स्मार्ट स्टीज के बारे में बड़ा डंडोरा पुटा ऑर अगर हम देखेंगे कि कैसी लोगों के बारे में प्लूज स्वार चूर्ज वाले में और इस इसार्ट के मावादव आज्डियरे को मामला ओर उिस्वां चाहत उनक्सान हुआ और उस बजेट में नहीं है आधेंगे और उस बजट बारे में आनुटिन है वधान सभा की दूना को देखते हुए राजनितिक पार्टियों की तरफ से चायन सरगर्मिया को तेज कर लिया गया है और दल बदलाओ का भी दोर जारी है आपको बता दे कि नाभा हलके में श्रोमनिय काली दल से पार्टी को उस समय बड़ा जटका लगा जब उनके पार्ट कोर की मद्जूद्गी में शामिल हुए आपको बता दे किसी के साथ उनका स्वागत भी किया गया वहीं आपको बता दे कि आप पार्टी के दिली के मुख्यमंत्री अर्विंद के जिवाल पर ठीके हमले किये गए वहीं कॉंग्रेस पार्टी के नाभा से उमीदवार जिसमें शामिल हुगए है इस चोन महेंदे विच और इना नाल आण देनाल साड़ी ताकट ज़्यादा वादी और जित होर येकीन होंदिया होर मजबूत होंदिया देखो सार्या ने करनियाने रैलियां सबने करना क्योंके जड़े जड़े चोन महंचे हैं और आ ऑण गे पर मेंनु पूरा यकीन है के महराजा साब दी लीडर्शेप देहेठा उना दी काबलियत पंजाब नू इस दल दल तो कड़न देवेचे लोकाने फत्वा सनुई देना है देखो ओना नू पुछो असी ता चार हफ्तेयां चे करांगे साड़ा प्रोग्राम ब्लूप्रिंट स सारा त्यार है और सार्याने लगके जेड़े जेड़े जड़े नश्यां दी उन्हों कड़के फिर अगे में हम लेके जाना है जिला गुर्दासपूर के शहर दीना नगर में गाओं जंडे चक के पास बस और मोटर साइकल की टकर में 17 वर्षी नौजवान की मृत्यू हो ग आपको बता दे कि संबंद में जानकाली देते हुए एडिशनल ऐसे चोमंदीप ने कहा कि दीना नगर से गुर्दासपूर की तरफ जा रहे नौजवान की मोटर साइकल बस से टकरा गई जिसके कारण मौके पर ही नौजवान के मरत्यू हो गई वहीं बस ट्राइवर मौके से फरार हो गया पुलिस ने आगे की कारवाही शुरू कर दी है और मामले की जाच में जुट गई है किस तरह है लड़का मोटर फेरल जा रहा सी के बस लुखी वारे सी तो होगी इसकर लटकी दी मोट होगी है पंजाब के मुक्सर में उपमुख्य मंत्री शुक्पीर सिंग बादल ने केजवाल की राजनीती को घटिया राजनीती बताया वही सक्पीर बादल ने कहा कि केजवाल पंजाब की अमन शांती भंग करना चाते हैं जिन आतंक वादी संगठनों से वे समझाता कर रहे हैं उन्होंने 15 साल पंजाब को पीछे धकेला है वही सुक्पीर ने कहा कि मैं पंजाब की जनता को विश्वास दिलाता हूं कि किसी भी हालत ने आमन शानती भंग नहीं होने दी जाएगी भी उनोंने कहा कि केजिवाल उनसे समझाता कर रहे हैं जो सर्बत खालसा बुलाते थे पंजाब में सिख गरम दली से मिल रहे हैं और ये वादा कर रहे हैं कि आप हमारी पार्टी को वोट दो और इसी के साथ स्जी पी सी चुनाओ में आम आदमी पार्टी उनकी मदद करेगी आपको बता दे कि आम आदमी पार्टी की साज़िश पर मेरे और सीम पर हमले हुए हैं ये यूनाइटेड अकाली दल और अपने बल पर चुनाओ लड़ने की बात कर रहा था आपको बता दे कि उनका खेना था कि आम आदमी पार्टी को समर्थन दे रहा है वही केजरिबाल ट्रेयरिस संग्ठनों के साथ समझाते कर रहा है और खुद सीम बनना चाता है जो लोग पंजाब के सीम के दावेदार थे उन्हें शहीद होने के लिए मेरे और बादल साब के खिलाफ चुनाओ मैदान में उतार दिया गया और इनकी पार्टी को दस सीटे भी नहीं मिलने वाली और अगर चुनाओ लड़ना है तो अपने दम पर चुनाओ लड़े वहीं उन्होंने कहा कि किसी भी तरह की घटिया राजनिती ना करें केजरी वाल दी पिछे जे आज यदे तक्त प्राने जदर है सर्बत खाल से उन्हाना मीटिंग हुई एनने खांड की जथे आर्पी सिंग है जिड़ा खांड कीता जथा जिना बबर खाल सा ओगनाइजेशन ना जिड़े फरंट है उन्हाना दी ब्रेक्फस्ट उदे करे ज कीती एक सो पिछानवी नमस